Good morning student, welcome to Navya Online Study Channel. Today we are going to start chapter number 4, The Treasure Within of the book It So Happened. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिफोर you read, पढ़ने से पहले कुछ चीज़ें यहाँ पे दे रखी हैं जिससे हमें थोड़ा सा एक आइडिया मिल जाएगा कि हम क्या इसमें पढ़ने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। Every child is a potential achiever and is different from other children in her his style of learning and area of interest. कह रहा है कि जो प्रत्येक बच्चे की, की जो शक्ति होती है कुछ अचीव करने की, और उसका जो लर्निंग स्टाइल होता है और उसका एरिया ऑफ इंटरेस्ट होता है, वो क्या होता है, सारे बच्चों का अलग-अलग होता है। Read the interview that follow. It based on a conversation between Miss Bela Raja, editor of Splash and newsletter from the resource centre, the Valley Book Bangalore, and Mister Hafeez contractor and one of India's leading architect. तो हफीज जो होते हैं इंडिया के बहुत बड़े एक आर्किटेक्ट होते हैं, और उनका इंटरव्यू कौन ले रही होती हैं, मिस बेला राजा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्या है, स्टार्ट करते हैं। Hafeez contractor was unhappy school boy. वह जो है स्कूल के दिनों में क्या था, काफ़ी दुखी रहता था। ठीक है, ठीक है, वो क्या था, अनहैप्पी स्कूल बॉय। ठीक है, अब वो अनहैप्पी क्यों रहते हैं आप जानते हो कि जिसका मन पढ़ाई में ज़्यादा नहीं लगता या खेल कूद में ज़्यादा लगता है, तो पढ़ने जहाँ पर पढ़ाई का नाम आता है या स्कूल में, तो बच्चे थोड़ा वहाँ पे क्या रहते हैं, दुखी रहते हैं, जिसका ध्यान अदर एक्टिविटीज़ में ज़्यादा रहता है। तो ऐसे ही कुछ हफीज़ के साथ भी होता है। He loved doing thing but detest mechanical learning. Detest होता है नफरत करना, मैकेनिकल लर्निंग होता है यंत्रवत शिक्षा। ठीक है, मैथमेटिक्स गिव हिम शिवर्स, और मैथमेटिक्स से उसे क्या होता था, कंपन होता था, कांपता था। ठीक है, वो घृणा करता था किससे, मैकेनिकल लर्निंग से, यंत्रवत शिक्षा से। और वह गणित का ना, गणित से क्या करता था, गणित उसे जो है कपा देती थी, गणित से वो कंपन करता था, यानी वो डरता था गणित से। What is the prince, what his principal once said to him influenced him deeply. और क्या ऐसा प्रिंसिपल ने कहा कि वह काफ़ी क्या हुए, इन्फ्लुएंस्ड हुए, प्रभावित हुए। ठीक है, अब एस सी जो है हफीज कॉन्ट्रैक्टर लिखा है और बी आर लिखा है, क्या लिखा है, बी आर, अब मिस बेला राजा। तो इन दोनों के बीच क्या होता है, अब यहाँ पे इंटरव्यू चल रहा है, तो अब वो क्या इंटरव्यू होता है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। बहुत अच्छी स्टोरी है, लेकिन आप अपनी पेन और नोटबुक ज़रूर रखिए, जिससे जो भी वर्ड ऐसे आए जिन्हें, जिनकी मीनिंग आपको नहीं आती या कहीं कोई प्रॉब्लम है, तो आप उनको राइट डाउन कर सकते हो, जिससे क्या होगा कि आप उन्हें अभी एक मौका है कि आप उन्हें सीख सकते हो या उन्हें राइट डाउन करके आपको दोबारा उसे देखने की ज़रूरत फिर नहीं पड़ेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। I use to have this terrible nightmare, ठीक है, मुझे आई यूज टू हैव, मुझे हमेशा क्या आ-, आया करते थे, यूज टू हमेशा पास्ट के लिए आता है, use to have terrible nightmare, मुझे टेरिबल भयानक नाइटमेयर होता है, दुस्वप्न होता है, ठीक है, मुझे बहुत बड़ा दुस्वप्न आया करता था। Only now over the last four और फाइव ईयर, ओनली नाउ, लेकिन अब, केवल अब, ओवर द लास्ट फोर और फाइव ईयर, अब चार और पाँच साल के में it seem to have disappear, disappear means होता है गायब होना, लेकिन अब वो सपना क्या हो गया, गायब हो गया। B R Bela Raja, what nightmare are you talking about and why do you think it has disappear now? What nightmare are you talking, ठीक है, किस नाइटमेयर की आप बात कर रहे हो, किस दु-, अ, दुस्वप्न की बात कर रहे हो, ठीक है। वाई डू यू थिंक, और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि इट हैज़ डिसअपियर नाउ, कि अब यह गायब हो गया है। तो एस सी हफीज जो कॉन्ट्रैक्टर है वो बता रहे हैं, I use to get continue nightmare about appearing for a math examination, ठीक है। अब देखिए क्या कह रहे हैं कि I use to get continue nightmare, मुझे हमेशा वो नाइटमेयर, वो दुस्वप्न, बुरा स्वप्न मुझे हमेशा आता था, ठीक है। अबाउट अपीयरिंग फॉर, और किस बारे में, appearing for a math examination की मैं मैथ की एग्जाम में बैठा हूँ, हाँ, ठीक है। Where I did not know anything, और जहाँ मुझे कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है। अब ये रियली में बहुत बड़ा दुस्वप्न है। Now the psyche must have gotten over it, लेकिन अब जो साइकी मीन्स होता है mind, must have gotten over it, अब इससे दिमाग जो है वो निकल चुका है। I don't have to think about education, क्योंकि अब मैं नहीं सोचता हूँ एजुकेशन, शिक्षा के बारे में। And there is absolutely no time to get nightmare, और अब बिल्कुल भी वो टाइम नहीं रह गया है किस चीज़ का, इस तरीके के सपने आने का, दुस्वप्न आने का, ठीक है बच्चों। तो देखिए यहाँ पे नाइटमेयर मीन्स दे रखा है एक फियर, डर, ठीक है, फ्राइटेंड ड्रीम, साइकी मीन्स दे रखा है माइंड और मेंटेलिटी, तो वही चीज़ मैंने आपको बताई। उसके बाद है Bela Raja, tell us something about your earliest memory in a school, in school, tell us. अब वो बेला राजा कहती है, जो इंटरव्यू लेने आई है हफीज का, वो कह रही है कि टेल अस समथिंग, कुछ बताइए अबाउट योर अर्लीएस्ट, अपनी पुरानी, अर्लीएस्ट मीन्स होता है बहुत पहले की मेमोरीज, यादों के बारे में इन स्कूल, ठीक है, स्कूल की जो पुरानी यादें हैं उनके बारे में बताइए। तो एस सी बोल रहे हैं, ठीक है, हफीज कॉन्ट्रैक्टर बोल रहे हैं, in the first and second year, पहले और दूसरे साल में, I was a good student, मैं एक बहुत अच्छा स्टूडेंट था। आफ्टर I reached the third standard, जब मैं तीसरी क्लास में पहुंचा, रीच्ड मीन्स पहुंचना, आई सिंपली लॉस्ट इंटरेस्ट, मैं बिल्कुल ही इंटरेस्ट जो मेरा था वो लॉस्ट, खत्म हो गया। एंड I never studies, और उसके बाद मैंने कभी अध्ययन या कभी पढ़ाई की ही नहीं। I use to be interested in game, अब जो मेरा इंटरेस्ट, अ, जो हो गया वो किसमें हो गया, गेम में हो गया, रनिंग अराउंड दौड़ने में हो गया, प्लेइंग में हो गया, जोक्स में हो गया, एंड प्रैंक ऑन अदर्स, और दूसरों की क्या हो गया, प्रैंक मीन्स क्या होता है, मजाक करना, ठीक है, शरारत करना, इन सब चीज़ों में क्या हो गया, मेरी, मेरा इंटरेस्ट बढ़ गया। I would copy in class during exam time, ठीक है, और मैं क्या क्या करता था, मैं कॉपी किया करता था एग्जाम के टाइम। कॉपी मीन्स होता है चीटिंग, नकल किया करता था एग्जाम के समय। I would try to get hold of the examination paper, और I would try to get, और मैं कोशिश करता था कि मुझे एग्जामिनेशन जो पेपर है वो मिल जाए, दैट हैड बीन प्रिपेयर, जिसे मैं प्रिपेयर करूं और उसे मैं पढ़ लूं। So I could not remember, इसलिए मुझे ये, याद नहीं है थिंग्स, चीज़ें, that had been taught to me in class, जो मेरी क्लास में टॉट पढ़ाया जाता है मुझे, वो मुझे उसे मैं याद नहीं कर सकता, ठीक है। एज I, जिससे क्या, क्या होता था कि मैं जो भी मुझे, मुझे क्लास में मेरे टीचरों द्वारा पढ़ाया जाता था वो मुझे कभी याद ही नहीं होता था या मैं उन्हें याद नहीं रख सकता था। However later one sentence spoken to me by my principal change my life. लेकिन हुआ क्या बाद में, लेटर बाद में, वन सेंटेंस, एक जो सेंटेंस था जो स्पोकन टू मी, जो मेरे लिए बोला गया था मेरे प्रिंसिपल ने, उसने चेंज कर दी मेरी लाइफ। अब वो क्या शब्द थे, when I approached my eleventh standard, जब मैं अपने, अ, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पहुंचा, अप्रोच्ड पहुंचना, the principal called me, principal ने मुझे बुलाया और कहा, लुक हियर, देखो यहाँ, सन बेटे, I have seen, sorry, I have been seeing you from day one, मैं तुम्हें देख रहा हूँ, सीइंग मीन्स होता है देखना, ठीक है, फ्रॉम डे वन, ठीक है, जब से आपने यहाँ एडमिशन लिया डे वन से मैं तुम्हें देख रहा हूँ। You are a good student, तुम एक अच्छे स्टूडेंट थे, बट you never studied, लेकिन तुमने कभी पढ़ा ही नहीं, तुमने कभी अध्ययन ही नहीं किया। I have taken care of you till today, ठीक है, और मैं आज तक तो तुम्हारी टेकन केयर मीन्स होता है देखभाल करना, मैं आज तक तो तुम्हारी देखभाल कर पाया। नाउ अब I can no longer take care, लेकिन अब मैं जो है ज़्यादा तुम्हारी देखभाल नहीं कर सकता, ठीक है। So you do it yourself, इसलिए तुम्हें अब स्वयं ही सब कुछ करना पड़ेगा।
He talked to me for five minute, ठीक है, उन्होंने मेरे से बात की पाँच minutes. You don't have your father, तुम्हारे पापा नहीं है। You don't have your father, तुम्हारे पापा नहीं है। Your mother has worked so hard, और आपकी माँ ने बहुत कठिन परिश्रम किया है। टू ब्रिंग यू अप, ठीक है, तुम्हें ऊपर लाने के लिए। And paid all your fee, ठीक है, all your fee all this years, इतने साल तुम्हारी माँ ने, ठीक है, तुम्हें आगे बढ़ाने के लिए, तुम्हें पढ़ने के लिए बहुत कठिन परिश्रम किया है और तुम्हारी फी जो है, फीस जो है वो पेड की है। But you have only played game, लेकिन तुमने सिर्फ गेम खेला है। Now you should rise to the occasion and study, now you should rise, लेकिन अब तुम्हें उठना चाहिए, ठीक है, टू द ओकेजन, या इस ओकेजन, इस ओकेजन होता है अवसर, इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए, एंड स्टडी, और पढ़ना चाहिए, ठीक है। ये बातें किसने बोली? प्रिंसिपल साहब ने बोली। I use to be a very good sportsman, मैं एक बहुत अच्छा स्पोर्ट्समैन हुआ करता था, ठीक है। यूज टू मैंने बताया कि हमेशा पास्ट के लिए आता है, तो वो पास्ट की बात बता रहा है। अब वो आर्किटेक्ट है, अब कोई स्पोर्ट्समैन नहीं है। तो I use to be very good sportsman, मैं एक बहुत अच्छा स्पोर्ट्समैन हुआ करता था, यानी खिलाड़ी हुआ करता था। I had been the senior champion for so many years and I have and I also was the cricket captain, ठीक है, मैं, ठीक है, I had been the senior champion for so many year, मैं कितने साल सीनियर चैंपियन रहा। And I also was the cricket captain, और मैं क्रिकेट का कैप्टन भी रहा। I use to play every game, मैं हर गेम को खेला करता था, प्रत्येक गेम को खेला करता था। But that year I did not step out on to the field, लेकिन उस साल, that year, उस साल मैंने एक भी स्टेप अपना बाहर मैदान में नहीं रखा। किस लिए? खेल के लिए। I would go for prayer, मैं प्रार्थना के लिए जाया करता था। एंड ऑल, और पूरे दिन, I would do was eat and study, मैं सिर्फ क्या करता था, खाना खाता था और मैं सिर्फ पढ़ता था। I normally use to copy and pass, I normally, ठीक है, use to copy and pass, मैं हमेशा क्या किया करता था, नॉर्मली साधारण तौर पे मैं क्या किया करता था, मैं कॉपी मीन्स चीटिंग करता था और पास हो जाया करता था। बट I realise, लेकिन मुझे रियलाइज हुआ इस बात का, ठीक है, मुझे अनुभव हुआ दैट कि once I was in SSC, मैं एक बार एसएससी, मैं इस समय once I was in SSC, जब मैं एसएससी में था, I could not do that, ठीक है, मैं ऐसा नहीं कर सकता था, ठीक है। अब उसे रियलाइज हो गया था कि एसएससी में ऐसा नहीं हो सकता। When I got second class fifty percent, जब मैं When I got, जब मैं पहुंचा, ठीक है, जब I got, जब मुझे मिला सेकंड क्लास और फिफ्टी परसेंट मिले किसमें, इन माई एसएससी, मेरी एसएससी एग्जाम में। प्रिंसिपल सेड, प्रिंसिपल ने मुझे कहा, सन बेटे, कंसीडर, ठीक है, योर सेल्फ, अपने आप को कंसीडर करो कि as having got a distinction, कि तुम्हें ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ा सम्मान और गौरव की बात हो गई है, ठीक है। This is my memory of my school day, this ये जो है मेरे स्कूल की क्या है, कुछ यादें हैं, ठीक है। तो बच्चा इतना पढ़ाई से भागता था कि पचास फिफ्टी परसेंट आने पर टीचर ने, प्रिंसिपल ने बोला कि तुम ये सोचो कि तुम्हारे लिए ये बहुत बड़ी सम्मान की बात हो गई। I did lot of thing, lot of other thing, मैंने किया बहुत सारी अ-, अलग चीज़ें भी मैंने की, ठीक है। सी देखो, as far as my thing, ठीक है, आर कंसर्न, जहाँ तक मेरी बात है, I can't remember, मैं याद नहीं कर सकता। I forget thing very easily, मैं फॉरगेट, मैं भूल जाता था थिंग चीज़ों को वेरी इजीली, मैं बहुत जल्दी भी चीज़ों को भूल जाता हूँ। टू रिमेंबर, I remember याद करने के लिए I have to see thing as a photograph, ठीक है, मैं चीज़ों को कैसे रखता था, फोटोग्राफ के तौर पे, ठीक है। I read आ, देखिए यहाँ पर क्या है, as far as my thing are concern, मैंने बताया कि जहाँ तक मेरी बात है, पर, perhaps he is referring to matter other man course material and their detail. चलिए ठीक है, book and I can remember the matter as photograph. तो मैं क्या करता था कि अपनी बुक्स को याद करने के लिए, ठीक है, मैं क्या करता था कि जो भी मैटर था उन्हें मैं फोटोग्राफ की तरह रखता था, but not through my mind, लेकिन मैं अपने दिमाग से उन्हें याद नहीं कर सकता था। That is how it's work, और ये ऐसे ही मैंने काम किया या ये ऐसे ही काम करती थी। B R Bela Raja, when you were in school, जब तुम स्कूल में होते थे, and you were doing badly, ठीक है, और तुम बहुत बुरा करते थे, ठीक है, did the teacher pull you up and how did you feel, तो तुम्हारे टीचर तुम्हें पुल अप नहीं करते थे, ठीक है। पुल, पुल अप का यहाँ पर मीनिंग आ गया है कि इंसल्ट टाइप की या कभी मारना पीटना, ठीक है। And how did you feel, तब तुम्हें कैसा अनुभव होता था। तो हफीज कॉन्ट्रैक्टर बोल रहे हैं, I never felt anything, मुझे कुछ भी अनुभव नहीं होता था ऐसा। On being pull up, pull up करने पे, I use to be interest in playing, क्योंकि मुझे किसमें इंटरेस्ट था, सिर्फ खेलने में। I would receive a caning every week, और हर सप्ताह में मुझे क्या पड़ते थे, कैनिंग मीन्स होता है मार पड़ती थी, बैंत जो डंडे पड़ते थे हाथ पे। तो B R Bela Raja, when you know When you knew that you had incurred the wrath of your teacher, ठीक है, तो कह रहा है कि when you knew, जब तुम्हें पता है दैट की you had incurred, ठीक है, पक्के मतलब पूर्ण रूप से, ठीक है, तुम्हें विथ तुम्हारे जो टीचर है, रैथ मीन्स होता है क्रोध करेंगे, इनकर्ड मीन्स होता है मतलब एक, अ, कॉन्फिडेंट कि तुम्हें ऐसा होना ही है, मार पड़नी है, ठीक है, by not doing your homework, कि तुम अपना होमवर्क करके नहीं ला रहे हो तो तुम्हें मार पड़नी है, तुम्हारे टीचर ने रैथ गुस्सा होना है, ठीक है, और या बाय बिहेविंग बैडली, या बुरा व्यवहार करने से, when you knew you would get a caning, ठीक है, when you knew, जब तुम्हें यह पता है कि you get a Canning, तुम्हें डंडा, डंडे पड़ेंगे, बैत पड़ेंगे, what was the state of your mind, तो तुम्हारी जो माइंड की जो सिचुएशन होती थी, स्थिति होती थी, ठीक है, वो क्या होती थी। तो एससी कहते हैं, हफीज कॉन्ट्रैक्टर बोलते हैं, स्टेट ऑफ माइंड, मान मतलब मन की स्थिति, क्वेश्चन, एक, अ, क्वेश्चनिंग करके कह रहे हैं मन की स्थिति, just lift up the hand, बस अपना लिफ्ट अप, अपना हाथ उठा लो, ठीक है, and they would can you, और वो तुम्हें डंडे मारेंगे, बेंत मारेंगे, it would hurt badly, इससे तुम्हें बहुत हर्ट मतलब होता है दर्द होना, बैडली बहुत तेज दर्द होगा, and then I would have to forget, और उसके बाद मैं भूल जाऊंगा, ठीक है, फॉरगेट मीन्स भूलना, अबाउट it इसके बारे में, because क्योंकि I would want to go and play, क्योंकि मैं क्या चाहता हूँ, जाना और खेलना, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैं जाऊँ और मैं खेलूँ। B R Bela Raja, you never left insecure और थ्रीटेंड, क्या तुम अपने आप को कभी असुरक्षित और डर में, मतलब तुम्हें ऐसा नहीं लगता था कि तुम असुरक्षित हो या तुम्हें धमकाया जा रहा है, ठीक है। Hafeez contractor, I was just interest, ठीक है, I was just interest in playing, मुझे सिर्फ इंटरेस्ट था तो खेलने में, एंड नथिंग एल्स, और किसी भी चीज़ में नहीं, ठीक है। I was must interested in funny prank, ठीक है, और मुझे इंटरेस्ट किस में था, फनी मजाकिया फ्रैंक शरारत में, मुझे मजाकिया शरारत में जो है इंटरेस्ट था। वन डे, एक दिन, I did not want to study, I did not want to study, मैं पढ़ाई नहीं करना चाह रहा था। So I created a distraction, तो मैंने क्या किया, एक डिस्ट्रैक्शन क्रिएट किया, ठीक है, यानी मन को डिस्ट्रैक्शन मीन्स होता है मन ध्यान को दूसरी तरफ केंद्रित करना। For one whole hour we played चोर पुलिस। पूरे एक घंटे हमने क्या खेला? चोर पुलिस खेला। Every Saturday, every Saturday we were allowed to go into town to see a movies. और एवरी सैटरडे हम क्या करते थे? हम कहाँ जाते थे? टाउन में जाते थे और क्या करते थे? मूवी देखते थे। So what I would do was have no lunch, ठीक है, तो हम क्या लंच भी नहीं किया करते थे और कलेक्ट करते थे पैसों को फ्रॉम फोर्टी फिफ्टी स्टूडेंट से, एंड रन, और फिर दौड़ते थे, एंड बाय द टिकट, और टिकट खरीदते थे ऑन my way back, ठीक है। और हम जब वापस आते थे, I would eat to my heart content, तो हम क्या खाते थे? जो भी हमारे हृदय को पसंद आता था, जो भी चीज़ें हम खाना चाहते थे वो हम फिर क्या करते थे? खाते थे। I use to be the leader of a gang, मैं क्या हुआ करता था? लीड, अपनी गैंग का लीडर, नेता हुआ करता था। We would have gang fight, हमारी जो गैंग होती थी वो क्या होती थी? फाइट्स लड़ती थी। एंड प्लान स्ट्रेटजीज, और हम रणनीतियाँ जो है बनाते थे। स्ट्रेटजीज मीन्स होता है रणनीति। These things use to interest me more than any academy, तो ये जो चीज़ें थी इनमें मुझे इतना इंटरेस्ट आता था जितना कि किसी भी एकेडमिक चीज़ों में नहीं आता था, यानी पढ़ाई वाली चीज़ों में नहीं आता था। अब देखिए कैनिंग मीन्स मैंने बताया पनिशमेंट, बीटिंग, ठीक है, incurred the wrath of your teacher, इसका भी दे रखा है यहाँ पे, मेड योर टीचर फ्यूरियस, क्रोधित करना, distraction, something amusing and pleasurable, ठीक है, कुछ डिस्ट्रैक्शन मतलब कुछ मजे, अम्यूज करना, कुछ अमेजमेंट, कुछ uh, मतलब एक जो काम आपको अच्छा लगता है वो काम करना। चोर पुलिस एक गेम हो गया। Eat to my heart content, eat as much as I wanted, मैं जितना चाहता था उतना खाता था। माई फिल, ठीक है, पेट भरने के लिए। Strategies, method of winning fight, ठीक है, लड़ने के लिए रणनीतियाँ बनाना। एकेडमिक, एकेडमिक और educational matter, book, discussion, debate, तो इन सबसे क्या करता था, एकेडमिक चीज़ों से वो भागता था, ठीक है। उसके बाद है student use to book my text book. Student क्या करते थे, यूज टू बुक, वो मेरे बुक को जो है वो पहले ही क्या करते, use to book my text book, मेरी जो किताबें थी उनको पहले ही बुक कर लेते थे फॉर द फॉलोइंग ईयर, आगे आने वाले सालों के लिए, because they were almost brand new, क्योंकि वो हमेशा क्या होती थी, लगभग लगभग ब्रांड न्यू होती थी। आई प्रोबेबली ओपेंड, मैंने शायद ही उन्हें खोला होगा one day before exam, exam के एक दिन पहले से शायद ही मैंने उन्हें पहले कभी खोला होगा, ठीक है बच्चों।
तो चलिए इनके कॉम्प्रीहेंशन चेक है इस पार्ट, इस भाग का जो हमने पढ़ा है, कॉम्प्रीहेंशन चेक भी हम इसके हाथ के हाथ कर लेते हैं। तो आप इन्हें नोट डाउन कर लीजिए। तो आप लोगों की सुविधा के लिए क्वेश्चन आंसर मैंने तैयार किए हैं। पहला क्वेश्चन है, what did Hafeez Contractor have nightmare about? तो इसका आंसर देखिए आप, Hafeez Contractor got nightmare about appearing for a mathematics examination in which he did not know anything. ठीक है, अब वो क्या कह रहा है कि what did Hafeez Contractor have nightmare about, उसे क्या मतलब, आ, जो दुस्वप्न था किस चीज़ का था, तो वो आप देख चुके हैं कि उसे मैथमेटिक्स से बहुत ज़्यादा डर लगता था। सेकंड है, what did the principal say to him which influenced him deeply? क्या उसके प्रिंसिपल ने कहा जिसने उसे बहुत, अ, इन्फ्लुएंस किया, प्रभावित किया? तो principal said to him that he had been seeing him since day one, he was a good student, however he had never studies. The principal told him that so far he had taken care of him, but can no longer take care of him. He mentioned how Hafeez's mother had worked hard to bring him up and had paid all his fees for all those years. However, he had only played game. He thus told Hafiz to rise to the occasion and study. These words influenced Hafiz in a deep manner. तो क्या वो चीज़ें थी, प्रिंसिपल ने कहा था ना उससे कि मैं आपको डे वन से जानता हूँ, आप एक आप बहुत अच्छे स्टूडेंट रहे, लेकिन आपने कभी पढ़ाई पे ध्यान नहीं दिया और आज तक तो मैंने तुम्हारा ध्यान रखा, आगे मैं भी तुम्हारा ध्यान नहीं रख पाऊँगा। तुम्हारी माँ ने, जबकि तुम्हारे पापा नहीं हैं, तुम्हारी माँ ने तुम्हारे लिए कितना हार्ड वर्क किया है, तुम्हारे इतने सालों तक फीस पे की है, तो अब एक अवसर है कि आप क्या करो, बहुत अच्छी स्टडी करो। ठीक है, तो जिसने उसे इन्फ्लुएंस्ड किया। थर्ड क्वेश्चन है, that year I did not step out on to the field, what was he busy doing that year? ठीक है, उसके बाद जब, आ, प्रिंसिपल की बातों से वो इन्फ्लुएंस्ड हुए तो उसके बाद उन्होंने क्या किया उस साल, he was busy studying that year. उस साल वो बहुत ज़्यादा बिजी रहे पढ़ने में। ठीक है, प्रेयर उन्होंने की और उसके अलावा सिर्फ उन्होंने क्या किया, ही वेंट टू प्रेयर, वो प्रेयर में जाते थे और इसके अलावा उन्होंने सिर्फ वो घर के अंदर वो क्या करते थे, सिर्फ वो पढ़ाई करते थे और खाना खाते थे। उसके अलावा उन्होंने कभी भी फील्ड में बाहर पाँव नहीं रखा। What destruction did Hafeez contractor create one day? क्या उन्होंने डिस्ट्रक्शन एक दिन क्रिएट किया? तो Hafeez mention how may how one day he did not want to study, so he created a destruction, ठीक है, and for one whole hour he played चोर पुलिस विथ हिज क्लासमेट। तो उन्होंने क्या किया, जब उनका मन पढ़ाई में नहीं लगा तो उन्होंने पूरे एक घंटा क्या किया, चोर पुलिस का खेल खेला। किसके साथ? अपने क्लासमेट के साथ। और इसका जो सेकंड पार्ट है फोर्थ वाले का, वो क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, तो आप उसे कंप्लीट कीजिए। चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आया और आपको लगता है कि मुझे आपके लिए फटाफट और भी वीडियो बनानी चाहिए तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और एक बात और, मैंने सेवन्थ के भी इंग्लिश के वीडियोस बनाना अब स्टार्ट कर दिए हैं, एक दो दिन में वो वीडियो भी आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप अपने दोस्तों को, जो भी आपके भाई लोग हैं या दोस्त हैं, उन्हें भी बताइए और शेयर कीजिए। चलिए, तब तक के लिए धन्यवाद।